यहाँ पे अगर व्यक्ति को परेशानी है तो वो सीधे मुख्यमंत्री जी से कांटेक्ट नहीं करेगा, वो अपनी मेयर से कांटेक्ट करेगा। असली बात तो ये होती है कि जब हम ईमानदारी से कार्य करते हैं तो सारी चीज़ें अपने आप ही सही होती हैं। प्रत्याशी जो बनाया गया है, जो एक घरेलू महिला है, गृहिणी है और जिन्होंने कभी पार्टी में काम नहीं किया, और सबसे बड़ी बात है कि उनके जो हस्बैंड हैं वो ठेकेदारी करते हैं। नामांकन मैंने फाइल कर दिया है। मैं अपनी पूरी तरफ से पूर्णतः प्रयास करूंगी कि जनता से मिलूं और जनता में अपनी बात को रखूं, उनको समझाऊं, ठीक है। तो ये जनता समझदार है, जनता खुद प्रत्याशी देख के समझ सकती है कि ये प्रत्याशी क्या काम करेगा या नहीं करेगा। जो व्यक्ति खुद ये नहीं समझ पा रहा कि वो आया क्यों है, उसने नामांकन फाइल क्यों किया है, उसका मुद्दा क्या है, उस
मैं ने कल नामांकन किया और भी तमाम, कल चूँकि नामांकन की आखिरी तारीख थी तो सभी लोगों ने नामांकन किया। आपने भी निर्दलीय नामांकन किया, जबकि आप पहले भारतीय जनता पार्टी से ही आवेदन कर रही थी। तो ऐसी क्या वजह हुई कि भारतीय जनता पार्टी ने आपको टिकट नहीं दिया और आपने फिर निर्दलीय नामांकन क्यों किया?
देखिए, सर्वप्रथम मैं एक बात को कहना चाहती हूँ कि मैं भारतीय जनता पार्टी जब ज्वाइन की थी तो मैं उसकी जो मूल नीति से प्रभावित थी कि मूल नीति ये कहती है कि समाज सेवा प्रथम है और बाद में बाकी की चीज़ें हैं। लेकिन मुझे बहुत निराशा हुई जब ये मेयर प्रत्याशी को डिक्लेयर किया गया। वो निराशा इसलिए हुई क्योंकि देखिए, नगर निकाय का चुनाव है, लोकल चुनाव है, यहाँ की मूलभूत समस्याओं का चुनाव है ये। यहाँ पे अगर व्यक्ति को परेशानी है तो वो सीधे मुख्यमंत्री जी से कॉन्टैक्ट नहीं करेगा, वो अपनी मेयर से कॉन्टैक्ट करेगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि मेयर प्रत्याशी किसको बनाया जाए। मैंने यहाँ संगठन में काम किया, सालों से काम किया, सबने देखा कि मैंने कितना अच्छे से काम किया, शिक्षित हूँ मैं, L L B L L M हूँ बैंगलोर से, और उसके बावजूद भी प्रत्याशी जो बनाया गया, जो एक घरेलू महिला है, गृहिणी है और जिन्होंने कभी पार्टी में काम नहीं किया, और सबसे बड़ी बात है कि उनके जो हस्बैंड हैं वो ठेकेदारी करते हैं। तो अब आप समझ लीजिए कि अगर नगर निगम में अगर पार्टी इस तरीके के व्यक्ति को चुन रही है तो मुझे लगता है कि समाज का इंटरेस्ट है वो बहुत गलत तरीके से जा रहा है, संदेश बहुत गलत है और सामाजिक इंटरेस्ट में कहीं ना कहीं गलतियां हो रही हैं। मैंने मैंने ये डिसीजन लिया। लोग सोचते हैं कि निर्दलीय में जीतना बहुत मुश्किल है, ठीक है, जीत और हार बात की बात है, लेकिन हम आए हैं सोच को परिवर्तन करने के लिए और यही सोच के साथ जिससे मैंने पार्टी ज्वाइन की थी, यही सोच के साथ आज मैंने कल मैंने निर्दलीय का नामांकन किया।
तो किन किन मुद्दों को लेकर के आप लड़ेंगी और क्या जनता के सामने आप अपनी सोच रखेंगी?
सर्वप्रथम तो मैं ये बात कहूंगी कि देखिए, मुद्दा कभी कुछ होता नहीं है, ये बनाया जाता है। असली बात तो ये होती है कि जब हम ईमानदारी से कार्य करते हैं तो सारी चीज़ें अपने आप ही सही होती हैं। मूलभूत समस्या अगर देखने बैठेंगे तो जो नगर निगम के काम है, नाली, रोड, खरंजा, विद्युत के जो पोल्स हैं, वो सब तो है ही है मूलभूत, उनको तो करना ही करना है। लेकिन उसके साथ हमें एक आम जनता की तरह हमें सबके दुख दर्द को समझना है। छोटे छोटे बच्चे जो बाहर घूमते हैं, गरीब हैं, उनके दुख दर्द को समझने समझना है कि उनके लिए क्या किया जा सकता है। ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर की बात कर सकते हैं, जानवर है उनके बारे में सोचना है, पर्यावरण है उसके बारे में सोचना है, श्रमिक बंधु हमारे हैं उसके बारे में सोचना है।
तो शिक्षा के बारे में सोचना है। तो जो सारी चीज़ें जो हैं, मुझे लगता है कोई भी ईमानदार अगर प्रत्याशी आएगा तो मुद्दा तो अपने आप ही हो जाता है। बाकी का नेता नगरी अगर बात करनी है कि नहीं हम कुछ बात कर ले कि ये मुद्दे हैं, ये मुद्दे हैं, ये मुद्दे हैं और करना कुछ नहीं है, तो ये जनता समझदार है, जनता खुद प्रत्याशी देख के समझ सकती है कि ये प्रत्याशी क्या काम करेगा या नहीं करेगा। जो व्यक्ति खुद ये नहीं समझ पा रहा कि वो आया क्यों है, उसने नामांकन फाइल क्यों किया है, उसका मुद्दा क्या है, उसको कभी कभी जनता ने नहीं देखा, कभी पार्टी ने उसको नहीं देखा, और बस नामांकन के टाइम पे अपने पति के नाम से कोई व्यक्ति अगर नामांकन फाइल कर रहा है ना महिला सीट पे, तो वहीं पे समझ लेना चाहिए कि नीयत में खोट है, क्योंकि महिला आरक्षित सीट में अगर महिला का अधिकार कोई दूसरा व्यक्ति ले रहा है तो बेईमानी तो यहीं स्टार्ट होती है, और जब यहाँ बेईमानी स्टार्ट होती है तो पांच साल क्या कार्यकाल रहेगा, तो जनता समझदार है।
जी आ, बहुत अच्छे। तो अब अब क्या आपकी रणनीति है और किस तरीके से आप काम करेंगी?
रणनीति मेरी ये है कि कल नामांकन मैंने फाइल कर दिया है, मैं अपनी पूरी तरफ से पूर्णतः प्रयास करूंगी कि जनता से मिलूं और जनता में अपनी बात को रखूं, उनको समझाऊं, ठीक है, अपनी अपनी शिक्षित शैक्षिक योग्यता को भी बताऊं और उसके साथ ये भी बताऊं कि दो साल में मैंने जिस तरीके से कार्य किया है और आगे भी मैं कार्य करना चाहती हूँ। जो मेरा बैकग्राउंड है, शिवहरे गारमेंट्स की बेटी हूँ और हमारे मंदिर भी है और वहाँ पर कभी कुछ बीस साल में पच्चीस साल में कभी कुछ नहीं चढ़ा, तो आप समझ सकते हैं कि जिसके मंदिर में कभी कुछ नहीं चढ़ा तो क्या वो लड़की यहाँ नगर निगम में आके एक ईमानदारी से कार्य करना नहीं चाहेगी? क्या वो वो नहीं चाहेगी कि एक अच्छा कार्य करे और यहाँ जनता की बहन और बेटी के द्वारा बेटी की तरह सराही जाए?
जी आ, बहुत बहुत धन्यवाद।